हेलो बच्चों बच्चों आशा करता हूँ कि आप सब बच्चे स्वस्थ और सुरक्षित होंगे अपने अपने परिवार के साथ। क्लास 11th के बच्चों Revision Series के अंदर आज हम करने जा रहे हैं अपने Accounts के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और नए चैप्टर का डिस्कशन। इसका नाम था bank reconciliation statement. Bank reconciliation statement बच्चों हमने जब चैप्टर पढ़ा था तो मैंने आपको इसकी सारी डिटेल समझाई थी। आज उन सारी ही डिटेल्स को क्रिस्प फॉर्म में रिवाइज करेंगे। तो देखो बच्चों, सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि बैंक Reconciliation Statement इस चैप्टर का जन्म क्यों हुआ, कैसे हुआ। तो इसमें कहानी ये थी कि एक कस्टमर होता है, मान लेते हैं मैं मैं अपना एक बैंक अकाउंट ओपन करता हूँ। अब बैंक के पास मेरा अकाउंट ओपन हो जाता है, तो मैं अपनी सारी ही बैंक ट्रांजैक्शंस को अपने कैश बुक के बैंक कॉलम के अंदर रिकॉर्ड करता हूँ। इसी प्रकार से जो बैंक होता है वो भी हमारी सारी ट्रांजैक्शंस को अपने पास रिकॉर्ड करता है और महीने के एंड में वो सारी डिटेल्स हमें भेजता है। इसको हम बोलते हैं बैंक स्टेटमेंट या पासबुक। तो इस तरह की हमारी स्टोरी थी। अब दिक्कत तब आती है कि जब मैं अपनी कैश बुक के अंदर रिकॉर्ड करता हूँ और बैंक अपनी पासबुक के अंदर रिकॉर्ड करता है और महीने के एंड में मैं अपना बैलेंस और बैंक वाला जब अपना बैलेंस हम आपस में टैली करते हैं तो उसमें एक डिफरेंस हो जाता है। तो अब पॉइंट यही आता है इस चैप्टर के अंदर कि कुछ ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से मेरे और बैंक के बैलेंस में डिफरेंस है। हमें उन डिफरेंसेस को ठीक करना है या रिकंसाइल करना है एक स्टेटमेंट के अंदर, और उस स्टेटमेंट को बोलते हैं BRS। तो ये मैंने आपको स्टोरी सुनाई थी। अब हम देखते हैं बच्चों की और हमने इसमें क्या बातें पढ़ी थी। तो सबसे पहले हम BRS को क्यों प्रिपेयर करते हैं, क्वेश्चन हमसे ऑब्जेक्टिव पूछे तो इसमें आप लिख सकते हो कि हम सबसे पहले तो गलतियां पता लगाते हैं, एरर्स। दूसरा, हम रेगुलर रिकंसिलेशन करेंगे तो इससे हमारी एम्बेजलमेंट कम होगी। एम्बेजलमेंट का मतलब होता है चोरी, यानी कि मान लो आपकी एक बिजनेस है, बिजनेस के अंदर आपका एक मुंशी है, कैशियर है, अब पता चला वो कैश चोरी कर ले या कुछ पैसे हेरा फेरी कर ले, तो बार बार रिकंसिलेशन बनाने से या BRS प्रिपेयर करने से थोड़ा सा इस पर कंट्रोल रहता है। तीसरा, इससे हमें एक्चुअल बैंक बैलेंस पता चल जाता है, क्योंकि जब हम सारे एरर्स को फाइंड करके सही BRS बना के सही बैलेंस निकालेंगे तो फिर वो हमारा एक्चुअल बैंक बैलेंस होगा। तो ये इसके ऑब्जेक्टिव्स होते हैं। अब मैंने कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स आपको बताए थे सवाल करने के लिए जो बहुत ज़रूरी हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट इसके अंदर था कि हम अपनी कैश बुक के जो डेबिट बैलेंस को यानी फेवरेबल कहते हैं, बैंक यानी कि पासबुक के अंदर उसी को क्रेडिट बैलेंस को फेवरेबल कहा जाता है। तो ये बात हमें क्लियर होनी चाहिए अच्छे से। तो कैश बुक का debit balance is just like passbook का क्रेडिट बैलेंस, जो मैंने आपको यहाँ डेमो में दिखाया था, ये फेवरेबल बैलेंस होता है। इसके विपरीत कैश बुक में अगर क्रेडिट बैलेंस हो तो वो पासबुक के डेबिट बैलेंस की तरह ही माना जाता है, जिसे हम अनफेवरेबल या ओवरड्राफ्ट बैलेंस कहते हैं। तो ये तो हो गया बैलेंसेस की पहचान, जो मैं मान के चलता हूं कि आपको अब हो गई होगी।
दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताई थी कि BRS कैसे प्रिपेयर किया जा सकता है। तो बच्चों BRS को प्रिपेयर करने के लिए दो तरीके होते हैं। एक होता है प्लस माइनस प्रेजेंटेशन जो हम फॉलो करते हैं, इसके अंदर हम बढ़ाने के लिए प्लस करते हैं, घटाने के लिए माइनस करते हैं, तो इसको बोल देते हैं प्लस माइनस प्रेजेंटेशन। दूसरा होता है बैलेंस प्रेजेंटेशन, जो हमने बस पढ़ा था, सीखा था, लेकिन मैंने आपको कहा था क्वेश्चंस में आप फॉलो मत करना, तो इसलिए हम उसकी चर्चा नहीं करते। तो आप किसी भी तरीके से फॉलो, आ, मतलब प्रेजेंट कर सकते हो, आंसर हमेशा सेम आता है, लेकिन हमने प्लस माइनस प्रेजेंटेशन चूज करी थी। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि आखिर कैश बुक और पासबुक में डिफरेंस क्यों आते हैं। तो इसके मेनली तीन कारण होते हैं। पहले को बोलते हैं टाइमिंग डिफरेंस, दूसरे को बोलते हैं ट्रांजैक्शंस और तीसरे को बोलते हैं एरर्स। टाइमिंग डिफरेंस मैं आपको भी थोड़ी देर में रिवाइज करवाऊंगा, दो होते हैं। ट्रांजैक्शंस हम उन्हें कहते हैं जो चीज़ें कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं हुई हैं पर पासबुक में, बैंक में रिकॉर्ड हो चुकी हैं, उन्हें ट्रांजैक्शंस कहा जाता है। और एरर्स का मतलब तो होता है गलतियां जो कोई भी कर सकता है, कुछ गलतियां हम भी कर सकते हैं, कुछ गलतियां बैंक भी कर सकता है, those are errors. तो मैंने आपको टोटल 10 पॉइंट्स जो मेन करवाए थे वो सारे रिवाइज करवाता हूँ और उसके बाद हमने क्वेश्चंस करे थे, तो क्वेश्चन आप कोई भी कर सकते हो, लेकिन ये 10 पॉइंट्स आपको अच्छे से समझने ज़रूरी हैं। देखो, सबसे पहला पॉइंट था cheque issued but not presented. इसका मतलब होता है कि हमने किसी को चेक दिया तो हमारी कैश बुक कम हो गई, बट नॉट प्रेजेंटेड का मतलब है पासबुक में अभी तक पैसा नहीं कटा है। तो अगर आप मेरे दोनों हाथों को ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो पासबुक अभी ऊपर होगी और कैश बुक नीचे होगी, तो ये हो गया पहला डिफरेंस। दूसरा होता है cheque deposit but into bank but not cleared या क्रेडिटेड। इसका मतलब है हमने चेक बैंक में जमा कर दिया तो हमने अपनी कैश बुक को बढ़ा दिया, लेकिन वो अभी तक बैंक में क्लियर नहीं हुआ, यानी कि बैंक अभी भी नीचे चल रहा होगा। तो मेरी कैश बुक ऊपर हो गई और पासबुक नीचे, तो ये भी एक दूसरा डिफरेंस हो गया। इन दोनों ही डिफरेंसेस को बच्चों हम कहते हैं टाइमिंग डिफरेंसेस। बस, तो टाइमिंग डिफरेंस सिर्फ दो होते हैं, पहला और दूसरा। अब हम आपके साथ करेंगे कुछ ट्रांजैक्शंस, यानी कि कुछ ऐसी बातें जो बैंक रिकॉर्ड कर लेता है, जैसे इंटरेस्ट क्रेडिटेड बाय बैंक। इसका मतलब है कि बैंक ने इंटरेस्ट हमें दे दिया तो पासबुक बढ़ गई, लेकिन कैश बुक अभी भी नीचे चल रही है। चौथा होता है बैंक चार्जेस या इंटरेस्ट चार्ज्ड बाय बैंक। इसका मतलब है बैंक ने चार्जेस काट लिए या इंटरेस्ट काट लिया तो पासबुक नीचे हो गई, कैश बुक अभी भी ऊपर हो रही। पांचवा है इंटरेस्ट कलेक्टेड या डिविडेंड कलेक्टेड बाय बैंक। इसका मतलब होता है बैंक ने कहीं से इंटरेस्ट ले लिया या डिविडेंड ले लिया तो बैंक में पैसे आ गए, तो पासबुक बढ़ गई, लेकिन कैश बुक अभी भी नीचे चल रही है। छठा होता है डायरेक्ट पेमेंट बाय बैंक या स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन। अब आपने बैंक को बोला कि पे कर दो डायरेक्टली और बैंक ने अपने आप पेमेंट कर दी, तो पासबुक से पैसे कम हो जाएंगे, लेकिन हमें कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं करा, तो इसका मतलब पासबुक नीचे और कैश बुक ऊपर। इसी तरह डायरेक्ट पेमेंट इनटू बैंक, कई बार कुछ कस्टमर्स हमारे, हमारे बैंक में पैसे जमा कर देते हैं, तो इससे हमारी पासबुक बढ़ जाती है लेकिन कैश बुक नीचे रह जाती है।
एट्थ, डिसऑनर ऑफ बिल या चेक डिपॉजिट। जब भी बच्चों कोई बिल या चेक डिसऑनर होगा आप हमेशा ध्यान रखना इससे हमारी पासबुक, पासबुक में से पैसा कट जाता है, तो पासबुक नीचे हो जाती है लेकिन कैश बुक ऊपर चल रही होगी। इसी तरह bank charges recorded twice in cash book, ये एक एरर करके दिखाया था कि मान लो हमने कैश बुक में दो बार बैंक चार्जेस रिकॉर्ड कर लिए तो कैश बुक तो नीचे हो जाएगी, पासबुक थोड़ा सा ऊपर चल रही होगी। इसी तरह एक अच्छा पॉइंट सिखाया था, payment side of cash book is undercast. Undercast overcast भी एरर होते हैं कि आपने टोटल कम लिख लिया या आपने टोटल ज़्यादा लिख लिया। तो ये मैंने एक पॉइंट आपको सिखाया था कि अगर हमने पेमेंट साइड को कम लिख रखा है तो आप इसको ध्यान से ऑब्जर्व करना, इसका मतलब है कि हमारी जो कैश बुक है उसका बैलेंस थोड़ा सा ज़्यादा आ रहा होगा। तो इस तरह से बच्चों 10 पॉइंट्स हमने डिस्कस करे थे, और भी पॉइंट्स हो सकते हैं लेकिन वो सब क्वेश्चन के माध्यम से कवर हो जाते हैं, तो आपको ये अच्छे से लेकिन रिवाइज रखने हैं। अब उसके बाद बस आपको बताया था कि BRS बनता कैसे, वो मैं सिंपल तीन रूल्स आपको दोबारा रिवाइज करवा देता हूँ। पहला तो मेन था कि आपको प्लस माइनस प्रेजेंटेशन करनी है, ओके वो तो याद रहेगा। रूल 2 ये था कि अगर ओवरड्राफ्ट या अनफेवरेबल बैलेंस दे रखा है तो आप उसको माइनस आइटम में लिखोगे, ये याद रखना है। और तीसरा रूल सबसे इंपॉर्टेंट कि हमें हमेशा उस बुक को एडजस्ट करना है जिसका स्टार्टिंग बैलेंस दे रखा है, यानी कि अगर स्टार्टिंग बैलेंस कैश बुक का है तो आप उसे ही बढ़ाएंगे घटाएंगे, और अगर स्टार्टिंग बैलेंस पासबुक का है तो उसे बढ़ाएंगे घटाएंगे। तो इसके डेमो के लिए एक दो सवाल दिखा देता हूँ, हमने क्लास में करे थे, और आप BRS की पूरी मेन वीडियो से भी रेफर कर सकते हो, सारे क्वेश्चंस थे उसके बाद। तो जैसे पहले क्वेश्चन में स्टार्टिंग बैलेंस कैश बुक का दे रखा है, तो हमने जो भी प्लस या माइनस आइटम बढ़ाए घटाए वो कैश बुक को ध्यान में रखकर बढ़ाए घटाए, है ना। इसी तरह दूसरे क्वेश्चन में देखो हमने एक क्वेश्चन करा था, इसमें हमें स्टार्टिंग बैलेंस बैंक ओवरड्राफ्ट दे रखा है पासबुक का, तो एक तो हमें माइनस आइटम में लिखना पड़ेगा, तो देखो आपको दिखा देता हूँ, तो हमने पासबुक का बैंक बैलेंस माइनस आइटम में लिखा, और इस बार हम सब कुछ बढ़ाएंगे घटाएंगे पासबुक के नज़रिए से, क्योंकि हमें स्टार्टिंग बैलेंस पासबुक का दे रखा है, तो पासबुक को अगर बढ़ाना होगा तो प्लस करेंगे, पासबुक को घटाना होगा तो माइनस करेंगे, यानी हमारा सारा नज़रिया पासबुक के हिसाब से चलेगा। तो बस इस तरह से हमने खूब सारे क्वेश्चंस आपको कर करके सिखाए थे। बस सब में पॉइंट यही है कि प्लस माइनस प्रेजेंटेशन फॉलो करनी है, फेवरेबल बैलेंस है तो प्लस में लिख दो, अनफेवरेबल है तो माइनस में लिख दो, स्टार्टिंग बैलेंस कैश बुक का है तो उसे बढ़ाओ घटाओ, स्टार्टिंग बैलेंस पासबुक का है तो उसे बढ़ाओ घटाओ। इस तरह से BRS बन जाएगा, आपका आंसर आ जाएगा, और 6 से 8 नंबर का इसका जो क्वेश्चन आएगा उसके मार्क्स आपके पक्के हो जाएंगे। तो अच्छी लगी वीडियो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट भी कर देना, अपने सभी मित्रों तक ये वीडियो पहुंचा देना। बाकी मुलाकात करता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के रिवीजन के साथ।